दोस्तों, हिंदुओं के सबसे बड़े त्योहारों में से एक ganesh chaturthi भारत के विभिन्न हिस्सों में भव्य तरीके से मनाया जाता है, जो बाधाओं को दूर करने वाले और समृद्धि के अग्रदूत भगवान गणेश के जन्म का प्रतीक है। इस 10 दिवसीय उत्सव के दौरान देश भर में अलंकृत सजावट और भगवान गणेश की जीवंत मूर्तियों से सजे भव्य गणपति पंडाल सामने आते हैं। और यहाँ हम आपको भारत के 10 प्रसिद्ध गणपति पंडाल के बारे में बताएंगे। नंबर 10, श्री विनायक देवरू मंदिर, बेंगलुरु। बेंगलुरु का श्री विनायक देवरू मंदिर ganesh chaturthi समारोह के लिए एक लोकप्रिय स्थान है और पंडाल भक्तों की एक बड़ी भीड़ को आकर्षित करता है, जो आध्यात्मिक रूप से उत्थानशील वातावरण में भगवान गणेश से आशीर्वाद लेते हैं। नंबर 9, RK मठ, कोलकाता। RK मठ में ganesh chaturthi उत्सव मंदिर में भगवान गणेश की खूबसूरती से तैयार की गई मूर्ति की स्थापना के साथ शुरू होता है। फूलों और सजावट से सजी यह मूर्ति दिव्य कृपा और शांति की आभा बिखेरती है। और स्वामी विवेकानंद द्वारा स्थापित रामकृष्ण मिशन की एक शाखा के रूप में RK मठ अपनी आध्यात्मिक और परोपकारी गतिविधियों के लिए जाना जाता है। RK मठ गणपति पंडाल देखने लायक है, जिसमें कलात्मक सजावट और शांत माहौल है। Number 8, Mysore palace. Mysore palace Ganpati Ganesh Chaturthi को भव्य और शाही तरीके से मनाते हैं। मैसूर, जो अपने भव्य उत्सवों के लिए जाना जाता है, ganesh chaturthi के दौरान मैसूर पैलेस गणपति पंडाल की मेजबानी करता है। शानदार महल की पृष्ठभूमि उत्सव में एक राजसी स्पर्श जोड़ती है, जो वास्तव में मंत्रमुग्ध कर देने वाला अनुभव पैदा करती है। नंबर 7, श्री सार्वजनिक गणेशोत्सव, गोवा। श्री सार्वजनिक गणेशोत्सव के दौरान राज्य भर में सार्वजनिक पंडालों में भगवान गणेश की जटिल रूप से तैयार की गई और खूबसूरती से सजाई गई मूर्तियां स्थापित की जाती है। और गोवा में श्री सार्वजनिक गणेशोत्सव पंडाल अपने धार्मिक उत्साह और सांस्कृतिक महत्व के लिए जाना जाता है। पंडाल की जीवंत सजावट और विस्तृत अनुष्ठान भक्तों और पर्यटकों को समान रूप से आकर्षित करते हैं। नंबर 6, केशवजी नाइक चौल गणपति, मुंबई। केशवजी नाइक चौल गणपति पंडाल स्थानीय लोगों के दिलों में एक विशेष स्थान रखता है। इसका स्वतंत्रता पूर्व युग का एक समृद्ध इतिहास है और यह पारंपरिक रीति रिवाजों को अत्यंत भक्ति के साथ प्रदर्शित करता है। और पंडाल की स्थापना 1893 में एक दूरदर्शी और धर्मनिष्ठ व्यक्ति केशवजी नाइक द्वारा की गई थी। मुंबई के गिरगांव में स्थित केशवजी नाइक चौल गणपति शहर के सबसे पुराने और सबसे प्रतिष्ठित गणेश पंडालों में से एक है। नंबर 5, खैरताबाद गणपति, हैदराबाद। खैरताबाद गणपति हैदराबाद के तेलंगाना में स्थित भारत में सबसे प्रमुख और सबसे बड़ी गणेश मूर्तियों में से एक है। खैरताबाद गणपति की मूर्ति स्थापित करने की परंपरा 1954 से चली आ रही है।
जब इसे स्थानीय स्वतंत्रता सेनानी और सामाजिक कार्यकर्ता स्वर्गीय एस शंकरैया ने शुरू किया था। और ganesh chaturthi के दौरान हैदराबाद के खैरताबाद गणपति पंडाल का नजारा अद्भुत होता है। पंडाल में भगवान गणेश की एक विशाल मूर्ति है, जिसे कुशल कारीगरों द्वारा सावधानीपूर्वक तैयार किया गया है। नंबर 4, मनाचे गणपति, पुणे। मनाचे गणपति महाराष्ट्र के पुणे शहर के विभिन्न गणेश मंदिरों में से एक है और मराठी में मनाचे गणपति का अनुवाद आदरणीय गणपति होता है और इस शब्द का उपयोग 8 गणेश मंदिरों के एक समूह को संदर्भित करने के लिए किया जाता है, जिनकी पारंपरिक रूप से ganesh chaturthi उत्सव के दौरान एक विशिष्ट क्रम में पूजा की जाती है। और पुणे के ganesh chaturthi समारोह का एक और रत्न मनाचे गणपति पंडाल है। यह अनूठी परंपरा 10 प्रतिष्ठित गणपति पंडालों को प्रदर्शित करती है, जिनमें से प्रत्येक की अपनी अलग थीम और सांस्कृतिक महत्व है। नंबर 3, दगडूशेठ हलवाई गणपति, पुणे। दगडूशेठ हलवाई गणपति महाराष्ट्र के पुणे में स्थित भगवान गणेश को समर्पित सबसे प्रसिद्ध और प्रतिष्ठित मंदिरों में से एक है। यह 19वीं सदी के अंत में प्रसिद्ध मिठाई व्यापारी दगडूशेठ हलवाई और उनकी पत्नी लक्ष्मीबाई द्वारा स्थापित किया था। महाराष्ट्र की सांस्कृतिक राजधानी पुणे में प्रसिद्ध दगडूशेठ हलवाई गणपति पंडाल है। ये पंडाल अपनी मनमोहक सजावट और भक्तों का मन मोह लेने वाली भगवान गणेश की विशाल मूर्ति के लिए प्रसिद्ध है। नंबर 2, सिद्धिविनायक मंदिर, मुंबई। सिद्धिविनायक मंदिर भगवान गणेश को समर्पित सबसे प्रतिष्ठित और लोकप्रिय हिंदू मंदिरों में से एक है। मुंबई में सिद्धिविनायक मंदिर भगवान गणेश को समर्पित एक और महत्वपूर्ण पूजा स्थल है। जीवन के सभी क्षेत्रों से भक्त आशीर्वाद लेने और कीमती रत्नों से सजी भगवान गणेश की मूर्ति की भव्यता देखने के लिए इस मंदिर में आते हैं। और मंदिर का इतिहास 18वीं शताब्दी का है, जब इसका निर्माण 1801 में देवबाई पाटिल नामक एक स्थानीय महिला ने किया था। नंबर 1, लालबागचा राजा, मुंबई। लालबागचा राजा मुंबई में स्थित लालबागचा राजा भारत में सबसे प्रतिष्ठित और प्रसिद्ध गणपति पंडालों में से एक है। अपने विशाल आकार और जटिल सजावट के लिए जाना जाने वाला ये पंडाल 10 दिवसीय उत्सव के दौरान भक्तों के सागर को आकर्षित करता है। इस प्रतिष्ठित पंडाल का समृद्ध इतिहास 1934 से है, जब इसकी स्थापना कांबली परिवार द्वारा की गई थी। लालबागचा राजा की मूर्ति को मनोकामनाएं पूरी करने वाली और कई लोगों की इच्छाएं पूरी करने वाली माना जाता है। तो दोस्तों, इस तरह से आज आपने जाना कि भारत के 10 प्रसिद्ध गणपति पंडाल के बारे में। हम आशा करते हैं कि आज हमने आपको जो कुछ भी जानकारी दी है वो आपके काम आई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे अपने दोस्तों और परिवार वालों के साथ भी जरूर शेयर करें। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और वीडियो को लाइक कर देना, ताकि आपके लिए ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो बनाते रहूं। मिलते हैं अगले वीडियो में।